चौधरी लाल सिंह ऐसे उम्मीदवार हैं जो डोगरों की आवाज़ बन सकते हैं?
देखिए, उनका ट्रैक रिकॉर्ड जो है वो पॉलिटिकल करियर का आपके सामने है। कश्मीर बेस्ड पॉलिटिकल पार्टीज के हाथ में सत्ता रही और उन्हीं के एजेंट्स बन के तमाम पिछले जितने भी आपके मंत्री और विधायक रहे हैं, वो काम करने का उनका ट्रैक रिकॉर्ड रहा है। यानी कश्मीरियों के एजेंट जम्मू में जो है, वैसे बन के काम करने का ट्रैक रिकॉर्ड रहा है। और अगर आप राष्ट्रीय दृष्टिकोण से भी देख ले तो कांग्रेस या भाजपा,
बड़ा सवाल आप चौधरी लाल सिंह पर उठा रहे हैं आप।
ये ट्रैक रिकॉर्ड बोलता है, आप एकदम आकलन करके देख लीजिए, हम एक एक विषय पे बात कर सकते हैं। कांग्रेस हो या भाजपा हो।
लेकिन वो तो कहते हैं कि हमें कश्मीर से कोई लेना देना, आप भी कह रहे हैं कि हमें कश्मीर से कोई लेना देना नहीं।
कांग्रेस ये नहीं कहती। अगर आप ये कह रहे हैं कि वो कांग्रेस के उम्मीदवार बन के आ रहे हैं, तो कांग्रेस हमेशा कश्मीरी मुस्लिम एस्टेब्लिशमेंट की गोद में जाके बैठती है। कांग्रेस हमेशा भाजपा की तरह, और अब भाजपा भी उसी कॉन्ट्रैक्ट को, उसी नेहरूवियन अंडरस्टैंडिंग को जम्मू कश्मीर में चलाती है, जिस अंडरस्टैंडिंग में कश्मीर को सब कुछ है और जम्मू को कुछ नहीं है।
एकम सनातन दल लोकसभा चुनावों को लेकर अपनी उम्मीदवारी जो है वो तय करने जा रही है और इस पार्टी को जो है वो सिंबल भी मिल चुका है और सिंबल है बांसुरी। और बांसुरी जो सिंबल है, अंकुर अंकुर जी से बातचीत करते हैं। अंकुर जी, लोकसभा चुनावों में आपने कहा कि जो जम्मू कश्मीर की तीन लोकसभा सीटें हैं उस पर आप अपने उम्मीदवार जो है वो उतारने जा रहे हैं। क्या लगता है कि बांसुरी पर लोग विश्वास कर पाएंगे?
देखिए, इस समय लोग विकल्प की तलाश में हैं। जो एग्जिस्टिंग हमारे एमपीज हैं यहाँ से, उन दोनों के बारे में लोगों का निष्कर्ष ये है कि इन्होंने पिछले दस साल में जम्मू संभाग के लोगों का कोई भी काम नहीं किया। उन दोनों के बारे में लोगों के मन में ये एक निष्कर्ष है कि इन्होंने जम्मू संभाग की बात कभी नहीं रखी। लोग परिवर्तन चाहते हैं, लेकिन परिवर्तन के लिए लोगों के बीच में से ही जो कुछ जागरूक लोग हैं उन्हें इनिशिएटिव लेना पड़ता है एक विकल्प बनाने का। हमने वो साहस करने का प्रयास किया है। पिछले दस साल से जम्मू संभाग के सशक्तिकरण के लिए हम कार्यरत हैं। आज हमने राजनीतिक स्तर पे ये साहस किया है। मुझे पूरी उम्मीद है कि लोग भी ये जो चीज़ चाहते हैं, उनका प्यार इस परिवर्तन के लिए जो एक पॉलिटिकल व्हीकल बना है उसे मिलेगा। और आप तो जानते हैं कि आज पहली बार हम मीडिया के सामने आके तो ये बात नहीं कर रहे हैं। पिछले कई वर्षों से जम्मू संभाग के लिए काम करते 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 लोगों के बीच में जो पेनिट्रेशन हुई है उसके बाद से ही इवॉल्व होके यहाँ पे पहुंचे हैं, जहाँ पे आज हम ये कह रहे हैं कि हम वो जिम्मा अपने कंधों पे उठाएंगे जिस जिम्मे का निर्वाह करना जम्मू संभाग के एक एक व्यक्ति का दायित्व है। दायित्व क्या कि आपको विकल्प खड़ा करना है। हम इनके बंधुआ मजदूर अधिक समय तक बन के नहीं रह सकते।
अंकुर जी, आपने कहा कि उधमपुर कठुआ में भी आप अपनी उम्मीदवार जो है वो उतारने जा, डॉक्टर जितेंद्र सिंह की बात की जाए तो तीसरी बार भाजपा ने उन पर भरोसा जताया, केंद्र में राज्य मंत्री भी हैं, क्या लगता है कि आपका उम्मीदवार उन्हें टक्कर दे पाएगा?
मुझे लगता है कि उधमपुर कठुआ लोकसभा कंस्टिट्यूएंसी की जो जनता है, मुझे उन पर पूरा विश्वास है, वो मिल के उन्हें टक्कर देंगे। जनता के सहयोग से ही लोकतांत्रिक व्यवस्था में आगे बढ़ा जा सकता है।
और उनको लेके भी जो लोगों के मन में निष्कर्ष हैं, जो अपने उनके काडर के मन में जो निष्कर्ष हैं, वो ऐसे हैं कि लोग परिवर्तन चाहते हैं। परिवर्तन के लिए एक विकल्प चाहिए होता है, कहीं ना कहीं वोट तो डालना है, कांग्रेस को दे नहीं सकते, एनसीपीडीपी को दे नहीं सकते, तो जम्मू की आपकी अपनी पार्टी जम्मू संभाग के सशक्तिकरण के लिए बोलने का नहीं, लड़के जीतने का भी ट्रैक रिकॉर्ड रखने वाली पॉलिटिकल पार्टी अब लोगों के सामने एक विकल्प के रूप में उभर के आ रही है। मुझे पूरा विश्वास है कि लोग इस विकल्प के पीछे अपना पूरा जोर लगाएंगे।
अपने आप को डोगरों का नेता कहने वाले चौधरी लाल सिंह भी जो है वो अपनी उम्मीदवारी जो है वो तय कर सकते हैं। आज शाम को वो कांग्रेस का दामन थामने वाले हैं और लगता ही है कि चौधरी लाल सिंह को जो है वो कांग्रेस जो है वो लोकसभा सीट से जो है वो चुनाव लड़े। क्या लगता है कि चौधरी लाल सिंह ऐसे उम्मीदवार हैं जो डोगरों की आवाज़ बन सकते हैं?
देखिए, उनका ट्रैक रिकॉर्ड जो है वो पॉलिटिकल करियर का आपके सामने है। कश्मीर बेस्ड पॉलिटिकल पार्टीज के हाथ में सत्ता रही और उन्हीं के एजेंट्स बन के तमाम पिछले जितने भी आपके मंत्री और विधायक रहे हैं, वो काम करने का उनका ट्रैक रिकॉर्ड रहा है। यानी कश्मीरियों के एजेंट जम्मू में जो है वैसे बन के काम करने का ट्रैक रिकॉर्ड रहा है। और अगर आप राष्ट्रीय दृष्टिकोण से भी देख ले तो कांग्रेस या भाजपा,
बड़ा सवाल आप चौधरी लाल सिंह पर उठा रहे हैं।
ये ट्रैक रिकॉर्ड बोलता है, आप एकदम आकलन करके देख लीजिए, हम एक एक विषय पे बात कर सकते हैं। कांग्रेस हो या भाजपा हो,
लेकिन वो तो कहते हैं कि हमें कश्मीर से कोई लेना देना, आप भी कह रहे हैं कि हमें कश्मीर से कोई लेना देना नहीं।
कांग्रेस ये नहीं कहती। अगर आप ये कह रहे हैं कि वो कांग्रेस के उम्मीदवार बन के आ रहे हैं, तो कांग्रेस हमेशा कश्मीरी मुस्लिम एस्टेब्लिशमेंट की गोद में जाके बैठती है। कांग्रेस हमेशा भाजपा की तरह, और अब भाजपा भी उसी कॉन्ट्रैक्ट को, उसी नेहरूवियन अंडरस्टैंडिंग को जम्मू कश्मीर में चलाती है, जिस अंडरस्टैंडिंग में कश्मीर को सब कुछ है और जम्मू को कुछ नहीं है। पिछले दस वर्षों में भाजपा का भी आपने ये देख लिया कि कांग्रेस की नीति को ही आगे बढ़ाया और कांग्रेस की नीति को और सुदृढ़ करके उन्होंने आगे बढ़ाया। अगर कांग्रेस के जमाने में सत्तर प्रतिशत नौकरियां कश्मीरियों को मिल जाती थी तो इनके कार्यकाल में तो नब्बे प्रतिशत गई। तो चाहे भाजपा या कांग्रेस हो या कोई भी राजनीतिक दल जो राष्ट्रीय स्तर की पार्टी हो, वो हमेशा स्टेट ऑफ इंडिया के, भारत की राजसत्ता के उसी पॉलिसी स्ट्रक्चर को जम्मू कश्मीर पे चलाएगी, जिस पॉलिसी स्ट्रक्चर <clears throat> में ये निहित है कि जम्मू को कश्मीर को सौंप के ही चलाना है। लोकतांत्रिक व्यवस्था जम्मू कश्मीर जो में जो है उसका चेहरा जो है वो कश्मीरी मुसलमान ही रहेगा। इसी सोच से हमेशा राजनीतिक दलों ने काम किया है और इन्होंने ही भारत की राजसत्ता ने भाजपा के जरिए, कांग्रेस के जरिए हमें गुलाम बना के रखा है कश्मीरी हेजिमनी का, और इसी गुलामी को तोड़ने के लिए आज हम खड़े हुए हैं। तो कांग्रेस या भाजपा का कोई भी जो नुमाइंदा है वो कांग्रेस और भाजपा से तो बढ़कर नहीं है। तो इसीलिए अपने स्वार्थ के कारण अगर आप उनके सामने सरेंडर करते हैं तो नीति तो आपकी जो है वो बिल्कुल साफ
जी, आपकी राष्ट्रीय पार्टी है, लेकिन आप कश्मीर को बाहर रख रहे हैं, तो कश्मीरी कश्मीर में भी तो हिंदू रहते हैं, कश्मीर में भी तो हिंदुस्तानी रहते हैं वहां पर, तो कश्मीर को क्यों बाहर रखा आपने?
<clears throat> देखिए, <clears throat> कश्मीर में जिस सोच ने हिंदू नरसंहार को अंजाम दिया था, आज तक वो सोच बदली नहीं है। पहली चीज।
वो तो कुछ लोग होंगे ना, पूरा का पूरा कश्मीर तो इसमें इन्वॉल्व नहीं हो सकता ना, आप तो पूरा कश्मीर को बाहर कर दिया आपने।
कुछ कुछ लोगों ने बंदूक उठाई, बहुत बड़ी संख्या ने एक सेपरेटिस्ट अलगाववादी मूवमेंट चलाई और समाज की मिलिटराइजेशन हुई और पूरा समाज जो है वो उस एथनिक क्लींजिंग में शामिल हुआ।
हम्म। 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 हम्म।
ज़रूरी नहीं है कि जिसने गोली चलाई हम केवल उसी को चिन्हित करेंगे।
हम्म।
जिसने ये भी बताया कि वो हिंदू वहाँ पे छुपा है, वहाँ पे जाके गोली मारी है, जिसने खबरें भी दी, तो इसमें आप 90 प्रतिशत से अधिक समाज को इंक्लूड कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और आपने बहुत सारी डॉक्यूमेंट्रीज और मूवीज़ में भी देखा होगा, हम तो केस फाइल्स पढ़ के इस बात को समझते हैं कि किस तरीके से किया गया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
अलगाववाद कश्मीर में एक रियलिटी है, इसीलिए कश्मीर का जो सोल्यूशन एकम सनातन भारत दल का है वो दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांटने का है और ना वहाँ पे कोई विधानसभा होगी other than institutions of local self governance, वहाँ पे और दूसरे इंस्टीट्यूशन नहीं होंगे, तो हमें वहाँ पे चुनाव लड़ने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म।
केंद्र से डायरेक्टली शासित किए जाने वाला वो एरिया है, वो इसीलिए भी अनिवार्य है राष्ट्रीय सुरक्षा के दृष्टिकोण से कि कश्मीर का इस्लामीकरण कर जम्मू का इस्लामीकरण करना पाकिस्तान आईएसआई और जिहादी ताकतों का उद्देश्य है।
हम्म। हम्म।
तो अगर कश्मीर का इस्लामीकरण हो गया है तो उसे रिवर्स करने के लिए जब तक आप ये सर्जिकल ऑपरेशंस नहीं करेंगे तो फिर राष्ट्रीय सुरक्षा कॉम्प्रोमाइज होगी, क्योंकि जम्मू का इस्लामीकरण कश्मीर के इस्लामीकरण के बाद जिस गति से बढ़ा है उससे आप भी भली भांति परिचित हैं, जिससे हम संघर्ष कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसीलिए मेरा ये मानना है और पार्टी का भी ये मानना है कि कश्मीर के लिए कुछ नहीं, कश्मीर में कुछ नहीं, कश्मीर को केवल दो हिस्सों में तोड़ा जाएगा, दोनों हिस्से केंद्र शासित प्रदेश होंगे और एक हिस्से में जो नरसंहार के जो विक्टिम्स हैं, सेक्युलर आर्ग्यूमेंट है ना, विक्टिम्स ऑफ जेनोसाइड, उन्हें बसाया जाएगा, यानी हिंदुओं को बसाया जाएगा, यानी हिंदुओं के लिए एक केंद्र शासित प्रदेश क्रिएट किया जाएगा, क्योंकि हिंदुओं का ही तो नरसंहार हुआ, सिखों का ही तो नरसंहार हुआ, धर्म के आधार पे तो गोली आज भी वहां पे मारी जाती है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसीलिए कश्मीर का कुछ नहीं, केवल और केवल जम्मू संभाग का सशक्तिकरण।
तो अनंतनाग में भी तो आप अपनी उम्मीदवारी तय कर रहे हैं, वो भी तो कश्मीर में आता है।
अनंतनाग में हम जम्मू रीजन के जो राजौरी और पुंछ डिस्ट्रिक्ट्स हैं, वहाँ का जो राष्ट्रवादी समाज जो है, जिसे उठा जिसे वो जिसे भारत जिसे भाजपा ने उठा के कश्मीर के अलगाववादी समाज के साथ जोड़ दिया, उनके संरक्षण, उनकी सुरक्षा और उनकी आवाज़ उठाने के लिए हम कैंडिडेट खड़ा करेंगे।
हम्म। हम्म। चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुस्लिम हो। हम्म।
हम जानते हैं कि हम राजौरी पुंछ की सीट नहीं जीतेंगे, लेकिन एक expression of displeasure towards the state of India कि आपने जो राष्ट्रवादी समाज एक डेढ़ पौने दो लाख वहाँ पे है उसे उठा के आपने सौंप दिया, क्योंकि वो जैसे कि कश्मीर में भी बहुत सारे लोगों को मजबूरी में आज़ादी के नारे लगाने पड़ते, उनकी तरह वो नारे लगाएं और पाकिस्तान की रिक्वायरमेंट को फुलफिल किया आपने एक सेपरेटिस्ट कॉरिडोर बना के।
हम्म। हम्म। hmm. हम्म। हम्म। हम्म।
राजौरी पुंछ पाकिस्तान के साथ फिजिकल बाउंड्री शेयर करता है, Shopian south Kashmir physical boundary share नहीं करता है।
हम्म।
और पाकिस्तान की रिक्वायरमेंट थी कि जम्मू संभाग के मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज़ को कश्मीर के मुस्लिम एक्सक्लूसिव एरियाज़ के साथ जोड़ा जाए ताकि अलगाववाद और स्ट्रेंथन हो और पाकिस्तान की मूवमेंट जो है वो अच्छे तरीके से वहाँ पे चलाई जा सके। भारत की राजसत्ता ने, भारत की गवर्नमेंट ने पाकिस्तान को वो सब कुछ प्लेटर पे दिया। तो ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है राष्ट्रीय सुरक्षा के दृष्टिकोण से भी बहुत सीरियस बात है।
हम्म।
इन विषयों को उठाने के लिए हमने वहाँ से कैंडिडेट को खड़ा करने की अपनी इच्छा जो है वो जताई और अपना जो संकल्प है वो जो लिया है।
बहुत बहुत शुक्रिया अंकुर जी हमसे बातचीत करने के लिए। तो साफ तौर से एकम सनातन भारत दल ने आज एक बड़ी घोषणा की है और जम्मू कश्मीर की तीन लोकसभा सीटों पर अपना उम्मीदवार उतारने जा रही है। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि जो मोदी जी 400 से ज्यादा सीटें जीतने का दावा करते हैं, तो क्या एकम सनातन भारत दल जम्मू कश्मीर में अपनी कोई टिकट या फिर कोई सीट निकाल पाएगा, ये देखने वाला होगा। नमस्कार।